तो फाइनली कॉनर ने अपनी रिटर्न डेट को अनाउंस कर दिया है, जिससे कि फैंस थोड़ा सा डिसअपॉइंटेड है, क्योंकि वो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि Conor McGregor फाइट करेगा UFC 300 के कार्ड में, but unfortunately Conor McGregor UFC 300 में फाइट नहीं कर रहा है। इसके साथ कॉनर ने जो अपनी वेट क्लास को अनाउंस किया है उससे भी फैंस बहुत ज्यादा शॉक्ड हैं। अब UFC 300 में तो चलो कॉनर फाइट नहीं कर रहा, तो फैंस ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि हमें एक बहुत बड़ी फाइट देखने को मिलेगी UFC 300 में, बट रिसेंटली जो रूमर्स चल रहे हैं वो और भी ज्यादा डिसअपॉइंटिंग है, जहां पर यह बोला जा रहा है कि Leon Edwards versus Belal Muhammad की फाइट होगी UFC 300 में। तो इस वीडियो में इन दोनों चीजों के बारे में बात करेंगे, जहां पर सबसे पहले स्टार्ट करते हैं Conor McGregor से। तो रिसेंटली कॉनर ने एक वीडियो को पोस्ट किया जहां पर उसने रिटर्न डेट को रिवील किया ये कहते हुए कि वो फाइट करेगा जून 29 को और उसका ओपोनेंट होगा Michael Chandler. तो फाइनली कंफर्म हो गया कि Conor McGregor का नेक्स्ट ओपोनेंट Michael Chandler ही रहने वाला है और इतने टाइम तक कॉनर की वेट करने के बाद फाइनली उसे अपॉर्चुनिटी मिल गई है कॉनर के साथ फाइट करने की। अब इसके साथ जो कॉनर ने एंड में कहा है उससे काफी लोग सरप्राइज्ड हैं, क्योंकि कॉनर ने कहा है कि वो Michael Chandler के साथ फाइट करेगा, जिधर ये फाइट होगी 185 पाउंड्स मिडिल वेट डिवीजन में। मुझे पता नहीं क्यों लग रहा है कि पहले की जो दो बातें जो कॉनर ने बोली हैं कि वो 29 जून को Michael Chandler के साथ फाइट करेगा वो सच है, बट 185 पाउंड्स मुझे लग रहा है कि कॉनर यहां पर ट्रोल कर रहा है। अब थोड़ा सा तो डिसअपॉइंटेड मैं भी हूं, क्योंकि मैं रियली चाहता था कि UFC 300 में Conor McGregor फाइट करे, बट अब ना तो कॉनर उस कार्ड में फाइट कर रहा है और जिस फाइट के रूमर्स आ रहे हैं उसको बड़ी फाइट तो बिल्कुल नहीं बोल सकते। कॉनर और चैंडलर की फाइट इतनी ज्यादा पुशबैक हो गई है कि जब तक ये फाइट होगी यानी कि 29 जून तक Conor McGregor ऑलमोस्ट 36 इयर्स का हो जाएगा और अगर Michael Chandler की बात करें तो वो हो जाएगा 38 इयर्स का। इस फाइट को बोला गया कि ये दिसंबर में होगी, फिर डेट को शिफ्ट किया गया और ये बोला गया कि ये फाइट होगी अर्ली नेक्स्ट ईयर ताकि Conor McGregor फिर से UFC 300 में फाइट करे, बट वो भी प्लान चेंज हो गया जहां पर ये बोला गया कि डायरेक्टली Conor McGregor UFC 300 में फाइट करेगा, बट अब वो भी नहीं हो रहा है और कॉनर की तरफ से फाइनली अपडेट आया है कि वो फाइट करने वाला है जून 29 को। अब I am sure कि काफी लोग इस अनाउंसमेंट से जरा भी इंप्रेस नहीं होंगे और समवट बोल सकते हो कि डिसअपॉइंटेड होंगे, बट एक पर्सन इस वर्ल्ड में जो बहुत ज्यादा खुश होगा और वो डेफिनेटली पार्टी कर रहा होगा और वो है Michael Chandler. Michael Chandler ने अपनी लास्ट फाइट की है 13 नवंबर 2022 को और कॉनर के साथ उसकी फाइट होने वाली है जून 29 2024 को। तो इतने टाइम तक वेट करने के बाद फाइनली उसे रिवॉर्ड मिल गया है, जहां पर अब Conor McGregor ने खुद कंफर्म कर दिया है कि वो Michael Chandler के साथ ही फाइट करने वाला है। पहले तो Conor McGregor mostly Michael Chandler के सारे कॉल आउट्स या फिर मैक्सिमम ट्रोल्स का रिप्लाई नहीं दे रहा था, बट अब let's see इन दोनों की फाइट का बिल्डअप कैसा होता है, क्योंकि अब ये फाइट बुक हो चुकी है तो हम डेफिनेटली एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि Conor McGregor भी अब काफी ज्यादा वोकल हो जाएगा।
But इसी के साथ अर्ली प्रिडिक्शन की बात करें तो who do you guys think कौन जीतेगा इस फाइट को, Michael Chandler या फिर Conor McGregor? Let me know in the comments. अब UFC 300 को लेकर जिस फाइट के रूमर्स चल रहे हैं उसकी भी अगर थोड़ी सी बात करें तो रिसेंटली Leon Edwards का यह कहना था कि वो UFC 300 में Belal Muhammad के साथ फाइट करेगा और इस फाइट को करने के बाद जब UFC यूके में जाएगी तो वो यूके में भी फाइट करेगा। तो Michael Chandler की तरह Belal Muhammad भी बहुत ज्यादा खुश होगा क्योंकि फाइनली अब इतने ज्यादा इंटरव्यूज करने के बाद जहां पर हर बार उसे बोलना पड़ता था कि वही डिजर्व करता है टाइटल के लिए फाइट करना, तो अब उसे ये टाइटल शॉट मिल चुका है। बट इसी के साथ जैसे मैंने पहले कहा कि अगर पेपर व्यू वाइज देखा जाए तो ये एक बड़ी फाइट नहीं है। I don't think so कि ये फाइट UFC 300 में होनी चाहिए थी, बट अगर ये फाइट UFC 300 में हो भी रही है तो I really hope कि ये फाइट मेन इवेंट या फिर को मेन इवेंट ना हो। डाना वाइट ने कहा था कि वो एक सुपर फाइट के ऊपर भी वर्क कर रहा है, तो मे बी ऐसा हो सकता है कि वो फाइट मेन इवेंट हो जाए और अगर एलेक्स परेरा UFC 300 में फाइट करेगा तो वो डेफिनेटली को मेन इवेंट होना चाहिए। I don't want कि जैसे UFC 200 गई थी जहां पर अमांडा नूनेस उस कार्ड को हेडलाइन कर रही थी, वैसा ये UFC 300 ना जाए। तो ओवरऑल मेरे ओपिनियन में जितना मैंने एक्सपेक्ट किया था ये दोनों अपडेट्स पता नहीं क्यों मुझे उतने बड़े नहीं लग रहे हैं। But what about you guys, तुम्हें ये दोनों अपडेट्स कैसे लगे? Let me know in the comments. और इसी के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please make sure to like and subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।